किस से अक्बर बीरबल के पंडित जी शाम ठलने को थी सभी आगंतोक धीरे धीरे अपने घरों को लोटने लगे थे तब ही बीरबल ने देखा कि एक मोटा सा आदमी शर्माता हुआ चुप चाप एक कोणे में खड़ा है बीरबल उसके निकट आता हुआ बोला लगता है तुम कुछ कहना चाहते हो बेहिचक के डालो जो कहना है मुझे बताओ तुमारी क्या समस्या है वो मोटा व्यक्ती सकुचाता हुआ बोला मेरी समस्या ये है कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ मैंने अपनी शिक्षा पर ध्यान नहीं दिया जिसका मुझे खेद है मैं भी समाज में सिर उठा कर सम्मान से जीना चाहता हूँ और अब नहीं लगता कि ऐसा कभी हो पाएगा नहीं नहीं कोई देर नहीं ऐसा जरूर होगा यदि तुम हिम्मत ना हारो और परिश्रम करो तुमें भी योगिता है बीरबल ने कहा लेकिन ग्यान पाने में तो सालों लग जाएंगे मोटे आदमी ने कहा मैं इतना इंतजार नहीं कर सकता मैं तो ये जानना चाहता हूँ कि क्या कोई ऐसा तरीका है कि चुटकी बजाते ही प्रसिधी मिल जाए प्रसिधी पाने का ऐसा कोई आसान रास्ता तो नहीं है बीरबल बोला ज़िए तुम वास्तों में योग्या और प्रसिध कहलवाना चाहते हो तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी वो भी कुछ समय के लिए ये सुनकर मोटा आदमी सोच में डूब गया नहीं मुझ में इतना धैरे नहीं है मुटे आदमी ने कहा मैं तो तुरंत ही प्रसिधी पाकर पंडिजी कहिवाना चाहता हूँ ठीक है बीरबल ने कहा इसके लिए तो एक ही उपाय है कल तुम बाजार में जाकर खड़े हो जाओ मेरे भेजे आदमी वहां होंगे जो तुम्हें पंडिजी पंडिजी कहकर पुकारेंगे वो बार बार जोर जोर से ऐसा कहेंगे जिससे दूसरे लोगों का ध्यान तुमारी हो जाएगा और भे भी तुम्हें पंडिजी कहना शुरू कर देंगे ऐसा होना स्वाभाविक भी है लेकिन हमारा नाटक तभी सफलोगा जब तुम गुस्सा दिखाते हुए उन पर पत्थर फेकने लगोगे या हाथ में लाठी लेकर उनको दोड़ाना होगा तुम्हें लेकिन सतरक रहना गुस्से का सिर्फ दिखावा भर करना है तुम्हें अगली सुबे मोटा आदμी बीरबल के कहे अनुसा व्यस्त बाजार में जाकर खड़ा हो गिया तभी बीरबल के बेजे हुए आदमी वहां पहुँचे और ते इस वहर में कहने लगे पंडिजी, पंडिजी, पंडिजी मोटे आदमी ने ये सुनकर अपनी लाटी उठाई और भाग पड़ा उन आदमियों के पीछे जैसे सची में उनकी पिटाई कर देगा फीर बल के भीजे हुए आदमी भाग मिकले लेकिन पंडिजी पंडिजी का राग अपना उनों ने नहीं छोड़ा कुछी देर बाद आवारा लड़कों का वहां घूमता हुआ समू पंडिजी पंडिजी चिलाता हुआ उस मोटे आदमी के पास आदम का मड़ा मज़ेदार दूश्यू पस्तित हो गया था मोटा आदमी लोगों के पीछे दोड़ रहा था पंडिजी पंडिजी कहकर नाच रहते गा रहते चिला रहते अब मोटा आदमी पंडिजी के नाम से प्रसिद हो गया जब भी लोग उसे देखते था पंडिजी ही कहकर संबोधित करते अपनी और से तो लोग यह कहकर उसका मज़ाग उड़ाते थे कि वो उनपर पथर फेकेगा या लाठी लेकर उनका पीछा करेगा लेकिन उन्हें क्या पता था कि मोटा तो चाहता यही था वो प्रसिद तो हो नहीं लगाता इसी तरह महीनों बीद गए मोटा आदमी भी ठाक चुका था वो ये भी समझ गया था कि लोग उसे समानवश पंडित जी नहीं कहते बलकि ऐसा कहकर तो फिर उसका उपहास उड़ाते हैं लोग जान गये थे कि पंडित जी कहने से उसे घुसा आ जाता है वो सोचता था कि शायद लोग मुझे पागल समझते हैं ये सोचकर वो इतना परिशान हो गया कि फिर से बीरबल के पास जा पहुँचा वो बोला मैं मातर पंडित जी कहलाना नहीं चाहता वैसे मुझे स्वैम को पंडित कहलवाना पसंद है और कुछ समय तक ये सुनना मुझे अच्छा भी लगा लेगिन अब मैं थक चुका हूँ लोग मेरा समान नहीं करते हो तो मेरा मजाक उड़ाते हैं मोटे आदमी को वास्तविक्ता का आभास होने लगा था मोटे आदमी को ये कहता देखकर बीरबल हसता हुआ बोला मैंने तो तुम से पहले ही कह दिया था कि तुम बहुत समय तक ऐसा नहीं कर पाओगे लोग तुम्हें वो सब कैसे कह सकते हैं जो तुम हुई नहीं क्या तुम उन्हें मूर्ग समझते हो जाओ अब तुम कुछ समय के लिए किसी दूसरे शहर में जाकर बिताओ जब लोटो उन लोगों को नजर अंदास कर देना जो तुम्हें पंडित जी कहकर पुकारें एक अच्छे सब विव्यक्ति की तरह आच्रन करना शीगर ही लोग समझ जाएंगे कि पंडित जी कहकर तुम्हारा उपहास करने में कुछ नहीं रखा और वे ऐसा करना छोड़ देंगे मोटे आदमी ने बीरबल के निरदेश पर अमल किया जब वो कुछ समय बाद दूसरे शेहर से लोट कर आया तो लोगों ने उसे पंडित जी कहकर परिशान करना चाहा लेकिन उसने कोई ध्यान नहीं दिया अब वो मोटार में खुश था कि लोग उसे उसके असली नाम से जानने लगे है वो समझ गया था कि प्रसिधी पाने की सरल रा कोई नहीं है